Hello everyone, so NEET exam के आखिरी के दस दिनों में आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना है और अभी एक एक मिनट बहुत ज़्यादा क्रूशियल है, तो आपको हार्ड वर्क के साथ स्मार्ट वर्क भी करना है ताकि आप कम टाइम में अपना पूरा सिलेबस रिवाइज कर पाएँ। और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने आपके लिए एक seven day biology revision plan बनाया है, जिसमें हम आपके रट्टाफिकेशन टॉपिक्स को स्ट्रॉन्ग करेंगे, हम आपके कॉन्सेप्चुअल टॉपिक्स को स्ट्रॉन्ग करेंगे और हम आपके प्रैक्टिस पे भी फोकस करेंगे, जिससे कम टाइम में आप neet biology में 320 प्लस नंबर ला पाएँ। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो ये है आपका सेवन डे प्लान, जिसमें पहला तीन दिन हमने डेडिकेट किया है आपके ट्वेल्थ क्लास को। और ट्वेल्थ क्लास मैंने पहले करने के लिए आपको रिकमेंड किया है क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में नंबर ऑफ चैप्टर्स कम है और वेटेज ट्वेल्थ का बराबर ही होता है, तो मतलब चैप्टर की इंपॉर्टेंट बढ़ जाती है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आपके लिए हमने एक बहुत precise to the point notes बनाया है, जिसको हम biology पॉकेट बुक कहते हैं। तुम लोग पहले वाले बच्चे हो तो चिंटू नोट्स के नाम से जानते हो। तो हम उस नोट्स की मदद से लास्ट डे NCERT रिवीजन करेंगे। तो पूरी क्लास ट्वेल्व की सिलेबस वन शॉट में हम करा देंगे। प्लस प्लस वन शॉट में सिर्फ रिवीजन नहीं करा रहे हैं, जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड टॉपिक्स मैंने आपको बताए थे कि क्लास ट्वेल्थ के चालीस फ्रीक्वेंटली आस्क्ड टॉपिक्स हैं और क्लास इलेवेंथ के पचास फ्रीक्वेंटली आस्क्ड टॉपिक्स हैं, वो टॉपिक्स भी इनमें डिटेल में कराया जाएगा। तो मतलब ये छः सात घंटे का मैराथन होने वाला है और उस मैराथन में आपका पूरा last day NCERT revision with frequently asked topics हो जाएगी। कब होगा सर ये? ये ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल को होगा, ठीक है, मतलब कि कल, ठीक। इसको आप कंप्लीट करेंगे। उसके बाद आपको खुद से करना है मेरी NCERT की वर्कबुक। इसका पीडीएफ बेटा आपको Telegram channel T dot M E slash anand mani zero zero one पे मिल जाएगा। तो इस NCERT वर्कबुक की मदद से आप पूरी NCERT का एक बार और रिवीजन कर पाएंगे। और ये NCERT वर्कबुक का वीडियो लेक्चर भी मेरे इसी चैनल पे अपलोडेड है। तो आप लास्ट डे NCERT रिवीजन करने के बाद अगले दिन NCERT वर्कबुक से पूरे क्लास ट्वेल्व का एक बार फिर से रिवीजन करेंगे और फिर आखिरी दिन आप लास्ट फाइव इयर्स पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर कंप्लीट करेंगे क्लास ट्वेल्व का। ये वीडियो भी ऑलरेडी मेरे इसी चैनल पे अपलोडेड है, ठीक है। तो इससे आपका पूरा क्लास ट्वेल्व का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। फिर आप चौथे दिन क्लास इलेवन पे आ जाएंगे, जहां पे हम लोग क्लास इलेवन NCERT रिवीजन करेंगे विथ रट्टाफिकेशन एंड एफएटी। ये थोड़ा लंबा लेक्चर होगा, ये लगभग दस घंटे का लेक्चर होगा, जहां पे क्लास इलेवेंथ हम पूरा कंप्लीट कर लेंगे विथ सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, जैसे आपका genetic disorder, sorry human physiology का डिसऑर्डर्स है, कार्डियक साइकिल, Renin angiotensin aldosterone system, C three cycle, C four cycle, जो कॉन्सेप्ट है, जो 60 एफ ए टीज है, उन एफ ए टीज को अच्छे से आपको समझाया जाएगा। फिर अगेन आपको खुद से NCERT 11th की वर्कबुक कंप्लीट करनी है। वर्कबुक की वीडियो भी NCERT 11th की 24 अप्रैल को अपलोड हो जाएगी, तो आप या तो मेरे साथ ही वर्कबुक की वीडियो कर ले के साथ साथ कर लेंगे, या फिर खुद से वर्कबुक सॉल्व करेंगे और फिर वीडियो देख लेंगे, कहीं दिक्कत होगी आपकी मर्जी है। फिर अगेन लास्ट 5 इयर्स PYQ और एग्जाम्पलर आप पूरा कंप्लीट कर लेंगे, और उसके बाद आपको जो सबसे ज़्यादा हेल्प करने वाला है वो मेरे चुनिंदा रसीले बगानों से लाए हुए सवाल, जो 1000 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है neet 2024 का, वो आपका 26 और 27 अप्रैल को, पहले दिन 500 क्वेश्चन, दूसरे दिन 500 क्वेश्चन करेंगे और 27 अप्रैल तक आपका पूरा biology खत्म हो जाएगा। तो टेक्निकली मैं तो 27 अप्रैल को आपका खत्म कर रहा हूँ, आप इसको 29 अप्रैल तक खींच के पूरी biology खत्म कर सकते हो और उसके बाद सबको कंपाइल करके लास्ट डे रिवीजन कर सकते हैं बचे हुए दिनों में। सिर्फ इतना कंप्लीट कर लो, neet biology में 320 नंबर गारंटीड है। आई होप इस 7 डे चैलेंज को आप पूरी तरीके से एक्सेप्ट करेंगे और कम से कम biology में तो बहुत अच्छा नंबर लाएंगे। तो आप कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए 7 डे चैलेंज एक्सेप्टेड। सारा डिटेल आपको वीडियो की क्लास कब होगी, टाइम क्या है, सब कुछ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, T dot M E slash anand mani zero zero one. Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी, अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो उसको फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि ये जो नोट्स हैं, ये नोट्स से ही सारे neet 2024 के क्वेश्चन आएंगे, ये मेरा दावा है। On that note I am ending this video. अगर ये प्लान आपको पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में और कोई सजेशन है आपके तो वो भी डालिएगा, हम उसको भी सुनने के लिए तैयार हैं, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं कल सुबह की क्लास में, कितने बजे? सुबह 8 बजे। तो 8 बजे सुबह आपका कल होगा last day NCERT revision with doctor Anand Mani. Take care, bye bye and have a great day. आखिरी के 10 दिन है, जी जान लगा देते हैं यार, बिना एंड रिजल्ट सोचे हुए। Thank you.